ओ लग्गी, जोहार, नमस्कार। साथियों, सुप्रिम कोर्ट ने 1 अगस्त 2024 को ST SC आरक्षण पर एक ऐसा जजमेंट दिया जिससे आदिवासी और दलित समाज में उथल पुथल मच गया है। सब सोच रहे हैं अब उनके भविष्य का क्या होगा। तमाम मीडिया और न्यूज़पेपर में यह कहा जा रहा है कि यह जजमेंट ST SC के आरक्षण कोटे से कोटा प्रदान करने का जजमेंट है। क्रीमी लेयर लागू करने की बात भी कही जा रही है। कई मीडिया चैनल और न्यूज़पेपर अफवाहें फैलाने में लगा है। मैं इस वीडियो के माध्यम से हकीकत क्या है यह आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा। क्या क्रीमी लेयर और उप-वर्गीकरण ST आरक्षण में भी लागू होगा? साथ ही मैं यह बताऊंगा कि जजों के बीच किन बिंदुओं पर सहमति और असहमति थी। इस केस के शुरुआत से आखिरी तक के बैकग्राउंड भी बताऊंगा। OBC कैटेगरी से संबंधित आर्टिकल और लीगल डिसीजन जो पहले हुआ था उसको किस प्रकार ST SC में भी लागू कर दिया गया, यह जजमेंट किस प्रकार ST SC आरक्षण को प्रभावित करेगा, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Sub-classification करने की शुरुआत कैसे हुई, पहले चिन्नैया केस को समझ लीजिए। 1999 में आंध्र प्रदेश सरकार ने अनुसूचित जाति के लोगों में आरक्षण का लाभ लेने की असमानता को देखते हुए Andhra Pradesh Scheduled Castes Rationalisation of Reservations Ordinance 1999 की घोषणा की। इस आदेश में आरक्षण के लाभ को तर्क संगत बनाने के उद्देश्य से अनुसूचित जाति को चार ग्रुप में बांटकर आरक्षण कोटा निर्धारित कर दिया। ये चार ग्रुप हैं। ग्रुप ए 1%, ग्रुप बी 7%, ग्रुप सी 6% और ग्रुप डी 1%। ये जो परसेंटेज बता रहा हूँ यह Reservation कोटा है। आंध्र प्रदेश सरकार ने 2 मई 2000 में इसे अधिनियम का रूप दे दिया। इस अधिनियम के खिलाफ में E V Chinnaiah के द्वारा आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। हैदराबाद हाई कोर्ट के पांच जजों की खंडपीठ ने इसे खारिज करते हुए कहा कि अनुसूचित जाति के लिस्ट में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता।
हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ आंध्र प्रदेश सरकार सुप्रिम कोर्ट चला गया। सुप्रिम कोर्ट के पांच जजों वाली खंडपीठ ने 2005 में हाई कोर्ट के इस फैसले को बरकरार रखते हुए कहा, अनुसूचित जाति लिस्ट में अति पिछड़ा के ग्राउंड पर उप वर्गीकरण की इजाजत नहीं दी जा सकती। पंजाब विधानसभा ने 2006 में Scheduled Castes and Backward Classes Reservation in Services Act 2006 bill पारित करके राज्य के नौकरियों में सीधी भर्ती हेतु अनुसूचित जाति के लिए 25 प्रतिशत और पिछड़ा वर्ग के लिए 12 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया। इस बिल में धारा चार उसका खंड पाँच जोड़कर वाल्मीकि सिख और मजहबी सिखों के लिए अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित कोटा में से ही 50 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान रखा गया। पंजाब सरकार के इस अधिनियम की धारा चार उसका पाँच की वैधता के खिलाफ high court Punjab and Haryana में दाविंद्र सिंह एंड अदर्स ने केस दायर कर दिया। 29 मार्च 2010 को पंजाब हाई कोर्ट ने E V Chinnaiah बनाम आंध्र प्रदेश सरकार केस 2005 में दिए गए सुप्रिम कोर्ट के फैसले को आधार मानकर इस अधिनियम को असंवैधानिक करार दिया। पंजाब सरकार ने सुप्रिम कोर्ट में अपील करते हुए कहा कि चिन्नैया जजमेंट इस मामले पर लागू नहीं होता, क्योंकि इंदिरा साहनी बनाम भारत सरकार केस में सुप्रिम कोर्ट के निर्णय दिनांक 20 अगस्त 2014 के खिलाफ नहीं है। सुप्रिम कोर्ट ने इंदिरा साहनी केस में यह निर्णय दिया है कि OBC वर्ग को पिछड़ा और अति पिछड़ा में बांटा जा सकता है। इसके बाद Punjab state versus Davinder Singh and others की सुनवाई कर रहे सुप्रिम कोर्ट के तीन जजों की बेंच ने सुप्रिम कोर्ट के चिन्नैया जजमेंट 2005 में संदेह व्यक्त करते हुए इसे बड़े बेंच बनाकर समीक्षा करने की जरूरत बताई। 9 नवंबर उन्नीस सौ चौरानबे को हरियाणा सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी करके अनुसूचित जाति को दो कैटेगरी में ए और बी में बांट दिया। बी कैटेगरी में चमार, जाटिया चमार, रागर, रियागर और रविदास उपजातियों को रखा और उनके लिए 50 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया। बाकी बचे 36 उपजातियों को ए कैटेगरी में रखा। इन दोनों कैटेगरी को सरकारी नौकरियों में 50-50 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान कर दिया। अगर ए कैटेगरी में योग्य उम्मीदवार नहीं मिलने के कारण कोई पद खाली रह जाता है तो उसे बी कैटेगरी के उम्मीदवारों से भरा जाएगा। और अगर बी कैटेगरी में योग्य उम्मीदवार नहीं मिलने के कारण कोई पद खाली रह जाता है तो उसमें ए कैटेगरी से भरने का प्रावधान रखा गया।
इस नोटिफिकेशन के खिलाफ में पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में केस चला। दिनांक 6 जुलाई 2006 को सुप्रिम कोर्ट के चिन्नैया जजमेंट की अनुसूचित जाति के लिस्ट में उपवर्गीकरण असंवैधानिक है, इसके आधार पर नोटिफिकेशन रद्द कर दिया। हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सुप्रिम कोर्ट में मामला पहुंचा। 2009 में तमिलनाडु विधानसभा में भी Reservation for the Scheduled Caste Act 2009 पास करके शैक्षणिक संस्थाओं और नौकरियों में अनुसूचित जाति के कोटे में से 3% अरुणाथा थियारस के लिए आरक्षित कर दिया, जिसमें सात उपजातियां अरुणाथाथियार, चक्किलियन, मदारी, मदिगा, पागड़ी, धोती और आदि आंध्रा आते हैं। इस एक्ट के खिलाफ सुप्रिम कोर्ट में चिन्नैया जजमेंट के आधार पर चैलेंज किया गया। 20 अगस्त 2020 को पंजाब सरकार बनाम दाविंद्र सिंह केस को ध्यान में रखते हुए सुप्रिम कोर्ट के पूर्व चिन्नैया जजमेंट का पुनरावलोकन सात जजों का संवैधानिक पीठ ने किया। 27 अगस्त 2020 को सुप्रिम कोर्ट ने समीक्षा करते हुए कहा कि इंदिरा साहनी केस में सुप्रिम कोर्ट पिछड़े वर्ग को बैकवर्ड और मोर बैकवर्ड में विभाजित करना संवैधानिक बताया, लेकिन चिन्नैया केस में Scheduled Caste को उप-वर्गीकरण को असंवैधानिक करार दिया। इंदिरा साहनी मामले में संविधान की धारा 16 का 4 में लिखा हुआ बैकवर्ड क्लासेस को शैक्षणिक और सामाजिक रूप से पिछड़े Backward Class, Scheduled Caste और Scheduled Tribe Caste तीनों के लिए व्याख्या किया गया है। अनुसूचित जातियां एक समरूप वर्ग नहीं है। अनुसूचित वर्ग के अति पिछड़ी उपजातियां जो पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं, उन्हें समुचित उपचार दिया जा सकता है। जैसे समान अवसर प्रदान करने हेतु Sub-classification का प्रावधान करना चाहिए ताकि Reservation के उद्देश्यों की पूर्ति हो सके। यह राज्य के लिए खुला है कि आर्टिकल 16 उसका 4 का उपयोग करके अनुसूचित जाति के अंदर कुछ उपजातियों के लिए जो पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं करते, तर्क संगत बेसिस पर Reservation की सुविधा देकर अनुसूचित जाति के कोटा में से कोटा प्रदान करें। यह बचे अन्य उपजातियों को आर्टिकल 341 के लिस्ट से बाहर नहीं करता। जरनैल सिंह वर्सेस लक्ष्मी नारायण गुप्ता केस में सुप्रिम कोर्ट यह पाया कि आरक्षण सुनिश्चित करने के लिए अनुसूचित जाति से क्रीमी लेयर बाहर करने पर आर्टिकल 341 के लिस्ट में कोई छेड़छाड़ नहीं होता।
उप-वर्गीकरण करने के बावजूद सूची में शामिल उपजातियों को आरक्षण की सुविधा मिलता रहेगा। दोस्तों, यह जजमेंट से संबंधित कानूनी वीडियो है, इसलिए थोड़ा समझने में दिक्कत हो रही होगी, लेकिन आप बने रहिए और ध्यान से सुनिए ताकि इस जजमेंट को आप पूरी रीति से समझ सकें। सात सदस्यों वाली बेंच के न्यायाधीशों ने पक्ष विपक्ष में दिए गए दलीलों, पूर्व जजमेंट के तथ्यों और समीक्षा में पाए गए महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार करते हुए जो आदेश दिया है वह टोटल पाँच सौ पैंसठ पेज का है। इसलिए सभी बातों को यहाँ बताना संभव नहीं है, इसलिए मैं संक्षेप में जजमेंट की खास बातों को आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। पहला, अनुसूचित जाति को उपवर्गीकरण करना संविधान के आर्टिकल 341 का उल्लंघन नहीं करता, क्योंकि लिस्ट में शामिल किसी भी उपजातियों को ना शामिल किया जा रहा है और ना ही निकाला जा रहा है। उपवर्गीकरण से उल्लंघन तभी माना जाएगा जब अनुसूचित जाति के सभी सीटों में वर्गीकृत उपजातियों या समूह को प्राथमिकता या विशिष्ट सुविधाएं दिया जाए। दूसरा, चिन्नैया जजमेंट के निर्णय कि अनुसूचित जाति के अंदर उपवर्गीकरण नहीं किया जा सकता, इसे खारिज किया जाता है। यानी अनुसूचित जाति के अंदर उपवर्गीकरण करके आरक्षण कोटा की अनुमति है, परंतु वर्गीकृत किसी एक उपजाति को 100% कोटा नहीं दिया जा सकता। तीसरा, राज्य सरकारें अपने राज्य के नौकरियों में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व का डाटा एकत्रित करें, क्योंकि यह पिछड़ेपन की पहचान करने में मदद करेगा। राज्यों को प्रमाणिक साक्ष्यों से यह सिद्ध करना होगा कि जिन्हें उपवर्गीकृत कर कोटा दी जा रही है उनका प्रतिनिधित्व अपर्याप्त है। चौथा, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति में भी क्रीमी लेयर लागू होगा, परंतु क्रीमी लेयर हटाने का मापदंड OBC के जैसा नहीं होगा। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, पंजाब, हरियाणा और आंध्र प्रदेश सरकार ने Sub-classification करने का प्रयास किया था, परंतु इन तीनों सरकार के प्रयास को हाई कोर्ट और सुप्रिम कोर्ट ने पहले ही रोक लगा दिया था। इस रोक के विरोध में किए गए याचिकाओं के आलोक में यह जजमेंट आया है। यह केस पूरी तरह अनुसूचित जाति में आरक्षण का मामला है। आदेश में Sub-classification करने का प्रावधान केवल अनुसूचित जाति के लिए किया गया है, परंतु क्रीमी लेयर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति दोनों में लागू होगा। Sub-classification आदिवासियों के लिए लागू नहीं होगा।
पूरे पाँच सौ पैंसठ पेज के आदेश में कहीं पर भी अनुसूचित जनजाति को केंद्र में रखकर सुनवाई नहीं हुआ, लेकिन फिर भी क्रीमी लेयर को अनुसूचित जाति के साथ-साथ अनुसूचित जनजाति पर थोप दिया गया। अनुसूचित जाति के उपवर्गीकरण के पक्ष में मुख्य न्यायाधीश के साथ छह न्यायाधीशों ने अपना मत रखा। अनुसूचित जाति के उपवर्गीकरण या आर्टिकल 341 के किसी भी बदलाव के विरोध में केवल एक महिला जज बेला एम त्रिवेदी थी। महिला जस्टिस का कहना था कि सुप्रिम कोर्ट के द्वारा पांच जजों वाली खंडपीठ द्वारा दिए गए निर्णय को सुप्रिम कोर्ट के तीन जजों वाली खंडपीठ केवल संदेह के आधार पर सात जजों वाली खंडपीठ से दोबारा समीक्षा की सिफारिश नहीं कर सकता। उन्होंने इस बात पर भी आपत्ति जताई कि इंदिरा सवहाणे केस में OBC के पिछड़ापन से संबंधित पिछड़ा और अति पिछड़ा में उपवर्गीकरण का हवाला देकर अनुसूचित जाति के पिछड़ेपन को भी OBC के समान मानते हुए उपवर्गीकरण करना संविधान के आर्टिकल 341 का उल्लंघन है, क्योंकि अनुसूचित जाति वर्ग खुद ही सबसे पिछड़ा है और इसी वजह से आर्टिकल देकर संरक्षित किया गया है। क्रीमी लेयर के पक्ष में बी आर गवई के साथ केवल चार न्यायाधीश थे। माननीय मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, मनोज मिश्रा और बेला त्रिवेदी क्रीमी लेयर के पक्ष में नहीं थे, परंतु बहुमत के आधार पर यह भी लागू माना जाएगा। सोचने वाली बात यह है कि क्रीमी लेयर के पक्ष में सबसे ज्यादा बोलने वाले न्यायाधीश बी आर गवई अनुसूचित जाति में से हैं। जजमेंट में अनुसूचित जनजाति को Sub-classification से बाहर रखा गया है, परंतु अनुसूचित जनजाति में भी क्रीमी लेयर लागू हो जाने से इसका बहुत बुरा प्रभाव आदिवासियों पर पड़ेगा। क्रीमी लेयर के कारण आर्थिक रूप से सक्षम सभी लोग आरक्षण से बाहर हो जाएंगे और बाकी बचे लोग गरीबी और लाचारी के कारण उम्मीदवारी साबित नहीं कर पाएंगे। अच्छे शैक्षणिक संस्थाओं में फीस नहीं दे पाने के कारण बीच में ही पढ़ाई छोड़ देंगे। परिणाम यह होगा कि अनुसूचित जनजाति की अधिकतर सीटें भरी नहीं जा सकेगी। इन खाली सीटों को एनएफएस यानी not found suitable candidate घोषित करके जनरल वर्ग से भर दिया जाएगा। ST SC के सक्षम लोग क्रीमी लेयर के कारण आरक्षण से वंचित हो जाएंगे। इससे समाज के लोग अच्छे पदों पर नहीं जा पाएंगे और नौकरी भी कम हो जाएगी।
इससे ST SC समाज की आर्थिक स्थिति और कमज़ोर होती चली जाएगी। आदिवासी और दलित समाज उठने के बजाय और गिरता चला जाएगा। इस प्रकार यह जजमेंट अनुसूचित जाति और जनजाति दोनों का कमर तोड़ देगा। दोस्तों, यह वीडियो आप लोगों को कैसे लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि असली बात सब जान सकें और किसी प्रकार का अफवाह से वे लोग भ्रमित नहीं हो सकें। अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ओ लग्गी, जोहार, नमस्कार।